नमस्कार दोस्तों, आज 6 अगस्त है और The Hindu के साथ आज फिर हाजिर हैं हम। आज क्या पढ़ना है और क्यों पढ़ना है इसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जो पहली न्यूज़ है आज की वो है RBI raises rates for nimble policy, है ना। निम्बल पॉलिसी का मतलब होता है तत्काल या जल्दी लेना कुछ, कोई निर्णय इस तरीके का। तो इन्फ्लेशन रेट को रोकने के लिए या इन्फ्लेशन को कम करने के लिए आरबीआई ने रेट बढ़ा दिए हैं, है ना। आरबीआई का रेट बढ़ाने का मतलब होता है रेपो रेट बढ़ाना, है ना। रेपो रेट क्या होता है आप ये जानें, सर्च करें, और इसे बढ़ाने का पूरी अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है इसे आपको ज़रूर जानना चाहिए, ठीक है। तो आप ये देखें कि रेपो रेट क्या होता है, रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, और रेपो रेट को बैंक दर भी बोलते हैं, तो इसे आप जानिए और इसका प्रभाव क्या पड़ेगा, जीडीपी पे क्या पड़ेगा, इन्फ्लेशन पे क्या पड़ेगा, कौन लोन महँगे हो जाएँगे, सस्ते हो जाएँगे, इसके बारे में जानिए, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। इसके बाद है SC moots verdict for bodily autonomy, है ना। बॉडीली ऑटोनॉमी का मतलब क्या है, आ, जो एक तरीके से ये समझिए कि यहाँ पे एमटीपी ये जो मतलब बॉडी की बात, बॉडी के ऑटोनॉमस जैसे प्रेगनेंसी की बात यहाँ पे चल रही है, जो अबॉर्शन की बात होती थी उसी पे बात की जा रही है, है ना। प्रेगनेंसी का मामला जो परमिट कितने में किया जाए या कब इसको देना चाहिए, है ना। Medical termination of pregnancy act, इसका जो है वो उसके बारे में बात की गई है। तो आपको ये देखना चाहिए, ये एक ऐसा मुद्दा है जिस पर पूरे विश्व भर में बात छिड़ी हुई है कि जब शरीर महिला का है तो अधिकार भी उसी के होने चाहिए, कोई कोर्ट तय नहीं करेगा, कोई बाहरी व्यक्ति तय नहीं करेगा कि उसे कब क्या किया करना चाहिए। इस पर एक चर्चा की बात है और साथ ही साथ इस एक्ट को देख लें और उसके बाद आपको ये देखना है कि विश्व में इस चर्चा का अभी क्यों आ, मतलब क्यों छिड़ी हुई है। आप देखोगे तो इसमें आपको पोप की भूमिका नज़र आएगी, अमेरिका में जो अभी एक्ट पारित हुआ या अमेरिका में जो बहस चली है उसके बारे में बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, तो आप उनको देखें और फिर उसको समझें। साथ ही साथ इस जो आर्टिकल है ये, ये जो न्यूज़ है इससे भी आप सहायता लें थोड़ी।
ठीक है, इसके बाद है lesson for India from the Taiwan stand off, है ना। ये एक आर्टिकल लिखा गया है जैकब द्वारा हैप्पी, और इन्होंने कहा है कि जो भारत को ताइवान से सीखना चाहिए, जो भारत को ताइवान से इस तरीके से सीखना चाहिए कि बहुत छोटा सा देश है, सौ माइल की दूरी पर है, और फिर भी वो कितनी भी धमकी दी गई फिर भी वो चीन के सामने खड़ा है। अब यहाँ पे कई तथ्य और भी हैं जिनका इन्होंने जिक्र नहीं किया, उन्होंने सीधे सीधे जिक्र किया, लेकिन भारत के लिए स्थिति इतनी आसान नहीं है, क्योंकि भारत कई मोर्चों पे लड़ना पड़ेगा उसको। और सबसे बड़ी बात यह है कि जिस तरीके से अमेरिका ताइवान के पीछे खड़ा है, उस तरीके से यदि युद्ध में भारत खड़ा भी होता है तो बहुत सारे नुकसान झेलने पड़ेंगे। और जैसे रसिया यूक्रेन युद्ध हुआ तो वो दोनों के लिए फिजिबल तो नहीं कहा जा सकता, या मतलब एक तरीके से सहनीय, मतलब कम, बहुत ज़्यादा, बहुत कम प्रभाव पड़ेगा, उस लेवल पे प्रभाव नहीं पड़ेगा। यदि कल्पना कीजिए कि भारत और चीन के बीच में युद्ध होता है तो दोनों की आबादी बहुत बड़ी है और दोनों ही व्यापारिक देश हैं, दोनों कोई युद्धक देश नहीं है कि युद्ध लड़ने की बात करें, दोनों व्यापारिक देश हैं। यदि ये लड़ते हैं तो उनकी अर्थव्यवस्था के साथ साथ पूरी जो मानवीय त्रासदियां हैं वो बहुत बड़ी स्थिति की होंगी, बहुत बड़ी होंगी, है ना। और जिसे संभालना ना भारत के बस में होगा ना चीन के बस में होगा। चीन अपने आप को कितना भी ताकतवर दिखा दे, वो हो सकता है पचास साल पीछे चला जाए। युद्ध की मार इतनी तेज होती है कि वो पचास साल पीछे चला जाए, वो सारे इम्पोर्ट बंद हो जाए उसके, मतलब सारे लोग उससे इम्पोर्ट करना बंद कर दें, उसका एक्सपोर्ट करना बंद कर दें, उसे आइसोलेट कर दें, तो वो ऐसे भी बेकार हो जाएगा। तो ठीक है, हमें सीखना चाहिए, हम खड़े हो सकते हैं, पर उस लेवल पे नहीं जिस लेवल पे ताइवान खड़ा होता है। ताइवान एक और भी, ताइवान के पक्ष में एक बात आती है कि वो पूरे विश्व का 90 परसेंट सेमीकंडक्टर बनाता है, और यदि चीन ऐसा करता है तो पूरे विश्व के देश ताइवान के सपोर्ट में खड़े होंगे, है ना। भारत के सपोर्ट में भी खड़े हो सकते हैं, पर भारत अभी उस लेवल पे या उस स्थिति में नहीं है कि जहाँ पे युद्ध कर सके वो, ठीक है। उसके बाद है ये फ्रेश अपॉर्चुनिटी, है ना। फ्रेश अपॉर्चुनिटी किसके लिए है? तो बिल्स विदड्रॉवल, जो डाटा प्रोटेक्शन बिल था 2019 का, उसे वापस ले लिया गया है और इसमें फिर से सुधार करके फिर से लाया जाएगा। तो ठीक है, इसे वापस ले लिया गया है और उसके बाद इसमें सुधार करा जाएगा। क्यों वापस लिया गया है इसमें पढ़ सकते हैं, ठीक है, और चीज़ों को समझ लीजिए। इसके बाद है Addressing the challenges in new age digital commerce. अब देखिए यहाँ पे जो नए समय का जो डिजिटल कॉमर्स है, डिजिटल वाणिज्य है, जैसे हम हर चीज़ अब ऑनलाइन लेने लगे हैं, चाहे वो एसी हो, फ्रिज हो, वॉशिंग मशीन हो या बड़े से बड़े डीलिंग हो, वो हम ऑनलाइन लेने लगे हैं। और डिजिटल कॉमर्स अब जाके हम नहीं लेते हैं, जाके देखते नहीं, ऑनलाइन वीडियो देख लेते हैं और उसके बाद वहाँ से ख़रीद लेते हैं। उसके प्रॉस कॉन्स, मतलब जो अच्छे चीज़ें हैं, बुरी चीज़ें हैं, हम उसका रिव्यू देख लेते हैं और उसके बाद ख़रीद लेते हैं। तो इसके विवाद का निपटारा किस तरीके से किया जाए या किस तरीके से इसका मामला किया जाए, है ना, किस तरीके से हेल्पलाइन होगी या मतलब किस तरीके से इसे मतलब कहाँ पे इसका न्यायालय बनना चाहिए। जैसे मान लीजिए कि मैंने अमेजन से कोई सामान खरीदा, अमेजन का सेलर तमिलनाडु का है और मैं दिल्ली का हूँ, तो तमिलनाडु में बनेगा मामला या दिल्ली में बनेगा मामला। तो इस तरीके के मामले को देखने के लिए क्या व्यवस्था है, ये चैलेंजेस हैं, है ना। तो अब ये नए चैलेंज है और इसके लिए क्या-क्या उपाय किए जाने चाहिए, इसके बारे में चर्चा की गई है इसमें, ठीक है। अब इसके बाद जो लास्ट न्यूज़ है वो है rate hike may hit home sales, है ना। तो अभी हम लोगों ने देखा कि रेपो रेट की बात की गई थी, उसको बढ़ा दिया गया है आरबीआई द्वारा, तो जो है वो घरों की बिक्री जो है वो कम हो जाएगी, वो हिट कर सकता है। और इसी पे बात की गई है। जैसे जाहिर सी बात है कि आपके लोन के दर बढ़ जाएंगे, मतलब यदि पैसा कम मिलने लगेगा या महंगा मिलने लगेगा बैंक से, ब्याज ज़्यादा लगने लगेगा, तो लोग कम खरीदना चाहेंगे या कम, तो इसलिए यहाँ पे बात की गई कि जो घरों की बिक्री है उस पर असर पड़ेगा, है ना। तो आपको मैंने पहले भी कहा कि बैंक दर, रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट क्या होता है उसको एक बार पढ़िए, और इससे इन्फ्लेशन पे क्या असर पड़ता है, किस तरीके की के उपाय अपनाता है रिजर्व बैंक जब महंगाई बढ़ रही होती है, है ना, या जब उसके बाद एक तीन वर्ड और देते हैं, इन्फ्लेशन, डिफ्लेशन और स्टेगफ्लेशन। ये तीन शब्द हैं, इनको जरूर सर्च करिएगा। इन्फ्लेशन, फिर से मैं दोहरा रहा हूँ, इन्फ्लेशन, डिफ्लेशन और स्टेगफ्लेशन, ये तीनों क्या होते हैं, ठीक है, और इनका अर्थव्यवस्था पर किस प्रकार का प्रभाव पड़ता है, इसके लिए आरबीआई या रिजर्व बैंक या किसी भी देश का केंद्रीय बैंक क्या-क्या उपाय अपनाता है, उसे आप ज़रूर देखिएगा, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। और हाँ, एक ज़रूरी सूचना, यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करने। धन्यवाद।